हेई गाइज आज की वीडियो में हम कवर करेंगे एक नौवल जिसका नाम है ब्लैक स्प्रिंग और यसे लिखा है है हैंडरी मिलर ने और यह पब्लिश होई थी 1936 में फ्रांस में तो जो हैंडरी मिलर है वो एक अमेरिकन राइटर है इनकी इसे पहले जो नौवल आई थी उ जो ब्लैक स्प्रिंग है में लिए एक अटो बाइग्राफिकल नौवल है और इसमें बहुत फरी शॉर्ट स्टोरीज भी है अगर में में इसके स्ट्रॉक्चर के बात करो तो यह जो नौवल है इसमें 10 शॉर्ट स्टोरीज है जिने इस बुक में कमबाइन कर रखा है इस असमें रहिए नौवल है मतलब कि एक आटो पोग्राफिकल नौवल है तो इसमें कहीं न कहीं जो हैंरी मिलर है उनकी नौवल में अपनी बारे में बताया है कि उनकी लाइफ कैसी थी ऐजसा अचायल्ड वा-फिल करते थे या फर जब वह अमेरिका में थे तब उनकी लाइ थे वह पारिस में थे नकि अमेरिका में थे फ्रांस डिफ आपके न सपार आफ ना कि अपर सर्टोल को यás लुए जो स्टोरी चेहा कहीं और हन कोडले गश्यis की में पता चलेका कि हन्री Ada जो मेंटालिटी थी जो उनके थॉट्स थे ऐस चाइल्ड होड में वो कैसे थे और कैसे कैसे वो चेंज हुए और में लिए अपना यह जो वर्क ही डेडिकेट कि एन इसनिन को तो हम पहले जो इनके 10 सेक्शन से और देख रहते हैं क्या क्या नाम है जो फर्स पार्ट है मतलब इस में वाटर माक फिफ्थ है इबर वाल इंटो दे नाइट लाइफ एट थै वोकिंग अपन डाउन इन चाइना नाइथ है बर्लेस 10th है Megalo-Politian Manac Manac मतलब होता है मेनली Madness Mad तो जो एवरी पार्ट जो हैं ये सेक्शन से हैं ये स्टार्ट होते हैं एक एपिग्राफ से एपिग्राफ मतलब होता है कि You are using a quotation from another book another works लाइक अगर मैं यूज करूँ अगर मैं अपनी कोई novel लिखती हो तो मैं Shakespeare की book में से कोई quote उठा लेती हूँ और वो मैं अपने epigraph के तरीके से यूज कर लेती हूँ अपने work में quotation में ही तो इन 10 sections के बात करूँ मैं अगर तो इन में से 9 sections में epigraph यूज किया हुआ exception the fourth one the angel is my watermark इसमें इनोंने कोई भी epigraph यूज नहीं किया है title and themes को हम लेटर discuss करेंगे वीडियो में novel खतम होने के बाद mainly तो first part से start करते हैं the 14th ward तो जैसमें Miller है वो अपने childhood की memories को recount करते हैं उन्हें recollect करते हैं जैसे कि मैंने बताया जब यह लिखी गई थी यह पैरिस में थे यह तो फिर जब वो पैरिस में हैं तो वो अपनी childhood memories को याद कर रहे हैं उसे recount कर रहे हैं जब वो ब्रोकली में थे ब्रोकली जो है वो अमेरिका में एक प्लेस है वहाँ पर वो याद करते हैं जो 14th number ward था वो वहाँ का अपना lifestyle याद करते हैं कि जब वो बच्चे थे वो वहाँ पर थे ब्रोकलीन का वो सिर्फ एक अकेला वर्ड हुआ करता था राइटर के लिए सिर्फ वो उसी वर्ड को जानते थे और जितने भी वहाँ के जो बच्चे थे streets में जो खेला करते थे उनके साथ जो उनके friends हुआ करते थे छोटे बच्चे उसके लिए जो राइटर है उसके लिए वही real heroes हुआ करते थे कि हाँ world में सिर्फ यही real heroes है उन्हें क्योंकि और ज्यादा चीजे पता नहीं थी जैसे कि मैंने बताया कि that is the only world जिसे वो जानते थे तो फिर यहां पर उन्हें बताया है कि जो चाइल्ड हुड की उनकी मैमरी जो लाइफ है वो फंटास्टिक थी इस प्रेश हुड कि इंसुलर थी मतलब की पीसफूल थी वो स्टरीट्स में खेला करते थे ले ट्रीट्जान नहीं हुआ करते थी रामसे फ्रेलती tietही बच्चे जो हैं हुआ था और उрий आंपर फेर और फेर्ट नाम रख में और एक परशन था जिस्का नाम रॉऔ से था जिसने कि वर में गया था और वहां पर उस्टे श्यक्षेी कर ले पी खुद को मंश से गिंदै तो जो मिलर है वह फौर्स सेक्षिन में में बताते हैं कि जो चाहुट है हैं वो बढ़ जाते हैं तो जो childhood है और जो अडल्ट होड़ है दोनों में बहुत ज्यादा difference होता है and nothing can be like the childhood time period so mainly यहाँ पर बात करते हैं childhood की importance को बताते हैं second part है उसमें उसका नाम है a Saturday afternoon तो इस पार्ट में जो मिलर है वो बताते हैं कि वो जो पारिस में बैठे हैं तो बहुत जादा connected feel करते है कहीं नह गए पैरिस से वो कहते है कि America से जादा वो पैरिस को अपना home समझते हैं America से ज़्यादा वो यहां पर comfortable है वो बताते हैं कि उन्हें आइक राइट करना बहुत ज़्यादा पसंद है सीटी के एराण में घूमना पसंद है लोगों से मिलना पसंद है और वो कहते है कि यह जो city का area है वो उन्हें बहुत जादा पसंद आता है और एक चीज है जो उन्हें सबसे जादा पसंद आती है यहां की पारिस की वो है urinal मतलब कि जो washrooms होते हैं public washroom होते हैं उसकी condition उसकी जो maintenance है उन्हें बहुत जादा fascinate करती है next वो बताते हैं जो Miller है कि उन्होंने जो book पढ़ी है Robinson Crusoe जो Robinson Crusoe है वो Daniel Defoe की novel है तो जो Miller की thoughts हैं वो कहीं न कहीं इस novel में जो thoughts दिखाए गए हैं बिल्कुल वैसे ही लगते हैं जैसे कि Robinson Crusoe में बताया गया है कि जो life है वो कैसे थी fragmentation से पहले मतलब कि जिसे हम लोग आजकल बिखर गए हैं तो उससे पहले life हमारी कैसी थी जब यह modernity हमें मिली उससे पहले हमारी life कैसी थी तो कहीं न कहीं उस book के thoughts मतलब कि Robinson Crusoe में जो लिखा है उसके thoughts और जो Miller के thoughts हैं आपस में कहीं न कहीं similarities को दिखाते हैं तो जो Miller है वो कहते हैं कि जो men है they can't be happy अब वो पहले की तरह happy नहीं हो सकते हैं जैसे वो पहले थे क्योंकि आप बहुत सारी problems हागी है जैसे कि इन्होंने बताया है cancer है, philis, syphilis है या फिर pressure of the life है तो यह फारी जो चीजे हैं वो इन्सान को कभी भी happy नहीं रहने देंगी and the man can never be the happy person so जो writer है वो mainly यहां पर ही बताते हैं कि जो childhood है mainly वो सबसे जादा अच्छा area होता है वहां पर जो just of life है जो reality होती है वो बहुत जादा pure होती है जो third section है वो start होता है, third section के नाम से ही third and fourth day of spring तो इसमें जो मिलर है वो बताते हैं कि जब वो Paris में है क्यूंकि जब लिक रहते तो तब वो परीस में थे वो और परीस पारिस में है लिकिन उनकी जो sense है वो stream of consciousness है stream of consciousness होता है कि आप present में नहीं होते हैं आप पास्ट में होते हैं मेली आपकी जो memories है आप उसको सोच रहे होते हैं जैसे कि अगर आपको कोई दिन बहुत जादा अच्छा जाता है घर में आने के बाद भी अपने उस memories को ही flashback में जी रहे होते कि हाँ अब ऐसा हुआ था ऐसा तो जो मिलर है वो पैरिस में हैं लेकिन वो stream of consciousness में है वो अपने childhood home के बारे में सोचते हैं सिर्फ रिस के बारे में सोचते हैं यह फिर सोचते हैं कि जो वर्ड है यह जो हमारा वर्ड है इसमें कुछ भी अच्छा और बुरा नहीं है क्योग जब वोच्चे थे तो उन्हें में बता रहे हैं वो सोचते हैं कि अनके इस स्टोरी है कोई एकलाटी स्टोरी नहीं बलकि यह तो दो उदो शॉटी से स्टोरी धोर्य का पार्ट है और वो सदोनल से मैड फिल के एस निकलना और प हो चाहते हैं किवत अमरीका से बाहर निकल जाए मैंने कहा कि ए में कि और वह अपनी अपनी चाल्डबर मेमर्स को याद कर रहे हैं में decisive है तो यह लक cuma असपनी ते पर लगे में एक सब्सक्रपीस मैं पर इसे मेरारीं लगते में पर बताते हैं कि एक दिन उन्होंने बहुत सारे आर्ट म्यूजियम में विजिट करी, बहुत सारी म्यूजियम में घूमने गए, उसके बाद जो वो घर पर आय तो उन्होंने अपना टाइपराइटर निकाला, उनको इतने जादा इंस्पिरेशन मिल रहा था, ऐसा लग रहा था कि उनके पास बहुत सारे आइडियाज है, बहुत सारे आइडियाज जो है, वो फ्लड हो रहे हैं उनके माइन में, और कोई ऐसी एक्स्टरनल पावर है, जो उन्होंने फोर्स कर रही है, कि वो लिखे हैं, वो इतने जादा अनेर्जाटिक हो गए थे, and he wrote pages, after pages, उन्होंने बात जब उन्होंने खाना खाया, तो वो खाना उनकी जो एनर्जी थी, उसे कम नहीं कर पाई, बलकि वो ऐज़ा फ्यूल का काम किया, उसने उनके creative force में, जैसे कि हम किसी चीज में कोई engine है, उसमें फ्यूल डाल देते हैं, तो वो और तेज हो जाती है, तो ऐसे ही जो उनक कुछ नहीं कुछ पेंट करना जाते थे, लिख तो वो पता नहीं क्यों रहे हैं, लेकिन उने कुछ पेंट करना था, और सड़नी फिर वो अपने एक book उठाते है, painting book, उसमें देखते हैं कि एक insane asylum की photo बनी है, insane मतलब की पागल खाना जो होता है, पागल, तो एक पागल खान तो that is the worst kind of pleasurism mainly, तो वो डिसाइड करते हैं कि वो एक horse से start करेंगे, उन्होंने सोचे हो कुछ अलग बनाएंगे, तो उन्होंने पहले एक horse बनाया, उसके हर एक parts अलग अलग तरीके से perfect तरीके से बनाया, उसके बाद उन्होंने बहुत तरी चीजे बनाई, जैसे कि उन्हो होँने भॉलटन बनाया औरोने वाल कैनो बनाया, शमहूक्ट्री बनाई, एंजमि भी बनाई और उसके वो बनाएं और उसमें उन्होंनेë उन्होंने बनाई प्रफिलटके पन्र चाहा व् työ में उसके बाद वह नोह Ösको नम देका उने चुनिशड तरीके से तैनी संदर त और इस section में में जो मिलर है वो अपने father के बारे में बताएंगे उनका पूरा focus है उनके father के बारे में recount करने का तो जो उनके father है उनके बोला है the old man इसमें उनका पूरा focus नहीं पर रहेगा तो बताते हैं कि जो उसके father थे वो एक tailor shop पे work किया करते थे उसके father को drinking and eating का जो work होता है बहुत जादा पसंद था और वो जब break होता था बीच बीच में ये खाने पीने के लिए चले जाया करते थे अब यहाँ पर जो मिलर है वो बताते हैं कि उनके बहुत सारे friends थे मतलब कि मिलर के बहुत सारे friends थे कुछ उनमें से passed away बहुत सारे जो हैं वो चले गए कुछ हैं जिने Jesus मिल गए कुछ ऐसे हैं जो famous हो गए और एक तो ऐसा था जिसकी जब जिसकी death हो गई तो मिलर ने उसकी wife को seduce भी किया था मिलर है वो बताते हैं कि उसको अपने father से बिलकुल भी अटाच्मेंट नहीं है वो बहुत दा frustrated लगते हैं और वो बहुत दा annoyed है उनके presence से और मिलर जो है वो बताते हैं कि जो उनकी mother है वो भी annoyed है उनकी company भी मिलर को पसंद नहीं है मिलर के जो marriage थी early 20s age में उनकी हो गई थी और उनकी इस चीज को देखा found किया कि जो उनकी wife है वो भी उनके parents के तरह ही annoying है वो अपनी wife को भी पसंद नहीं करते हैं लेकिन एक चीज पर उन्होंने कहा सहमती दी कि हाँ वो good है उन्होंने कहा कि वो good है सेक्स में अगर बात करें हम कि वो जब angry होती है तो जब उसका sex का जो pleasure होता है वो बहुत जादा होता है next section है section number six उसका नाम है जैवर होल concentrate इसमें जो Miller है और जो Miller के friend है वो एक ऐसे friend के घर पर visit करते हैं जो कि अपने wife अपनी daughter और three servants के साथ वहाँ पर रहते हैं तो वो जो उनका घर है और जो उनकी personality है बहुत जादा charming लगती है उने और वो बहुत जादा talkative person है जिसके घर पर जाते है तो जो मिलर है वो बताते हैं कि जो person है वो बहुत वादा talkative है बहुत साथ चीजों के बारे में बात करता है numerous things के बारे में बात करता है जैसे कि poetry है या फिर real states है इनके बारे में next section है section number 7 इसका नाम है into the night life इसमें जो मिलर है वो एक dream ही चीज़ को बताते हैं एक dream को बताते हैं उन्होंने बहुत फारी चीज़ों को बताया जो कि आपस में बिल्कुल भी link नहीं करती है जैसे कि उन्होंने मैसमेराइजिंग सीन बताया है city का, nature का, sex का, death या फिर meaningless peace तो यह फारी चीज़ों कहीं भी आपस में connect नहीं होती है, link up नहीं करती है क्योंकि जैसे कि starting में ही बता दिया इन्होंने अपने recounts के, अपने dreamy life को कि उन्होंने क्या-क्या सपने देखे हैं या फिर जो भी उनकी thoughts है तो जो कि आपस में connect नहीं होती है link up नहीं करती है next section है section number 8 walking up and down in China to जैसे कि मैंने बताया था starting में कि मिलर है वो इस टाइम पे फ्रांस में थे जब वो इस नोवल को लिख रहते पैरिस में थे लेकिन अब जो मिलर है वो डिसाइड करते हैं कि जो यह फ्रांस है जो पैरिस है वो चाइना है वो इसलिए क्योंकि वो अमेरिका से गो और यहां पर वह अपनी कुछ मेमरीज को बताते हैं कुछ थाट्स को बताते हैं एक डेड मेन के साथ देखा था उसे स्ट्रीट में कभी उन्होंने फ्रेग्मंटेशन देखे थे आडेंटिकी कभी प्लैग देखा था कभी जो उन्होंने देखा कि जो ओर्ड प्रिश्ट जया बटाया है कि वहाँ से चलने लग गए हैं नेक्स सेक्शन है मतलब की सेक्शन नुम्बर नाई इसका नम हैपर लिस्क में में लिए उन नहें बताया है एक सीरीज बता ही अपने मेमरीज की कि वो कैसे जो एरिया थे गलियां थी वहां से भूमा करते थे या फिर जो चर्च सर्विस थी वहां जाते थे कैसे उन्होंने डैट बॉडिज को देखा था बढ़ ले शो देखा था या फिर अड़ल्ट्रियल्स वाइफ देखी थे अपनी किसी फ्रेंड क हम वहां की कभी वह अपनी चैलड इभी आगे बैठते हैं ऐपनी यादेता करते हैं ये वह बतां है जब आम्यरिका में थे तो तो इससी यादे ह्ए उनकी तो वह कहते हैं जो अमेरिका है under a tunnel एंड़ ग्रेट प्रेस हैं उनकों केले उन परसंस केले जो चाहतें केायां जो नीचर जो है वो डिफाइंग है या फिडेनाइजर है तो ऐसी चीजों को पेंट करते हैं ऐसी पिच्छर को वेवेट करते हैं बताते हैं पेंट करते हैं और वह यहां पर सटारिकल वे में बोलते हैं कि जो हमानेटी है उसने बहुत वरी चीजों को अचीव कर लिया है क्यों सब्सक्राइब करने लोगों पर कि जो humanitas हमारे टाइम पर खतम हो गई है जो modernity आई है उसके बाद humanity खतम हो गई है कि एक button बटन से ही जोसे war time होता है कि एक button से हम millions को मार सकते हैं क्योंकि जो लोगों कि अधिया है खत्म हो गई है तो यहां पर वह सी को अचीवमेंट बोल रहे हैं मतलब कि एक साथ यूज कि अधिया है और यहां पर जो मिलर है वो चाहते हैं नोपी हैं ताकि वो त्कि वो हाँ पर बैट सके तो यहां पर जो नौर्वल की समरी है वो खतम होती है यह फिर जो हुमानिटी है वो कैसे ब्लाइक स्प्रिंस सीजन में कॉट हो गई है फस कई है और जो पूरा वर्ल्ड है वो एक तरीके फर डिजेस्ट हो गया है उसे बीमारी लग गई है और यहां पर यह वीडियो खतम होती है I really hope that you like the video and if you like the video then make sure that you hit the like button and do subscribe my channel thank you